हेलो गाइस, आज हम बात करेंगे सैमसंग गैलेक्सी Z Fold 3 के 25 हिडन फीचर्स के बारे में, जो कि अभी ये जो डिवाइस है एकदम लेटेस्ट लॉन्च किया गया है। वैसे फीचर्स की बात करें तो काफ़ी सारे फीचर्स हमें यहाँ पे देखने को मिलते हैं, बट मैं कुछ आप लोगों को गिने चुने फीचर ही बताऊंगा, क्योंकि देखिए अगर पूरे फीचर्स की बात करेगा इस तो बहुत सारे फीचर्स मिलते हैं इस प्रीमियम डिवाइस में। सो वीडियो स्टार्ट करते हैं, उससे पहले आप लोग हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, बेल का आइकन को प्रेस कर लीजिएगा। ओके, तो जितने भी सारे फीचर्स हैं, ज़्यादातर फीचर्स जो है हमें सेटिंग्स में देखने को मिलेंगे। तो सबसे पहले हमको सेटिंग ओपन करना है, और जब भी हम नया डिवाइस परचेस करते हैं तो एक चीज़ मैं आप लोगों को बता दूं कि हमें ईमेल वगैरह आईडी डालना पड़ता है, तब जाके फ़ोन चालू होता है हमारे फ़ोन में। अगर प्ले स्टोर वगैरह ओपन करना है, आप लोग को यूज़ करना है, आप लोग को ईमेल आईडी वगैरह डाल लेना है। ओके, अब ये सब सेटअप आप लोगों ने कर लिया होगा। तो सबसे पहले फीचर्स की ओर बढ़ते हैं और यहाँ पे हम जाते हैं साउंड एंड वाइब्रेशन पे। ओके, उसके बाद यहाँ पे हम देखेंगे अपने फ़ोन में साउंड क्वालिटी एंड इफ़ेक्ट्स में। यहाँ से अगर आप लोग म्यूज़िक सुनने के शौकीन हैं तो यहाँ पे हमें बेस, ट्रेबल, इंस्ट्रूमेंट, वोकल, ये सब के फीचर्स यहाँ पे देखने को मिलते हैं। डॉल्बी एटमॉस भी हमें यहाँ पे देखने को मिलता है, जिसमें डॉल्बी एटमॉस में भी काफ़ी ज़बरदस्त फीचर्स है। Auto category, movie category, music category. Okay, advance पे हम क्लिक करेंगे तो यहाँ पे आप लोग साउंड वगैरह एडजस्ट कर सकते हैं अपने हिसाब से, और यहाँ पे काफ़ी अच्छी अच्छी कैटेगरी यहाँ पे देखने को मिलती है जो कि आप लोग यूज़ कर सकते हैं। और ये फीचर ऐसा नहीं कि एयरफोन लगा के आप लोग यूज़ कर पाएंगे, आप लोग ऐसा साउंड से भी यूज़ कर पाएंगे। ओके, उसके बाद सेकंड फीचर की बात करें, साउंड से रिलेटेड ही मैं आप लोगों को बताऊंगा यहाँ पे, जैसे कि हो गया स्पिरिट ऐप साउंड हो गया, तो यहाँ से आप लोग इसको यूज़ कर सकते हैं, जो कि काफ़ी कमाल का फीचर है। ये भी आप लोग फीचर को यूज़ कर पाएंगे। तो यहाँ पे मैं सेलेक्ट करके जो यहाँ पे आ, कोई भी ऐप यहाँ पे सेलेक्ट कर सकता हूँ जिससे मैं म्यूज़िक सुनना चाहता हूँ, और यहाँ से मैं उसको ऐड करके जो है सिंपली काफ़ी आसान तरीके से जो है म्यूज़िक वगैरह सुन सकता हूँ। कि तो यहाँ से तो अभी मैं इसको बंद ही कर देता हूँ, काफ़ी बेटर रहेगा। इसको मैंने ऐड कर दिया हूँ कुछ कुछ ऐप्स को। उसके बाद हम बात करते हैं वीडियो के तरफ। वीडियो क्वालिटी की बात करेंगे हम यहाँ पे। आ, तो यहाँ पे हम सर्च करेंगे वीडियो, तो वीडियो क्वालिटी से रिलेटेड भी एक फ़ीचर मिलता है हमें वीडियो इन्हेंसर का, इस पर हम क्लिक करेंगे और ये आ गया वीडियो इन्हेंसर। तो ये भी फीचर हमें यहाँ पे देखने को मिलता है, जिसमें क्या रहता है बेसिकली कि जो रहता है ना, मतलब image the image quality of your videos to enjoy brighter and more vivid colours. Okay, तो यहाँ पे आप लोग काफ़ी हाई क्वालिटी से मतलब वीडियोस वगैरह देख पाएंगे, काफ़ी ज़्यादा कलर के साथ, और काफ़ी ब्राइट तरीके से यहाँ पे वीडियोस वगैरह को एंजॉय कर पाएंगे। सिंपली आप लोग को इसको ऑन कर देना है। और अवेलेबल ऐप्स की बात करें तो जितनी आप लोग के फ़ोन में वीडियो प्लेयर वाली ऐप्स होगी सभी में काम करना स्टार्ट कर देगा। ओके, इसमें एक इफेक्ट तो आप लोग को नॉर्मली देखने को मिलेगा, वो रहता है कि जैसे अभी जो मैं नॉर्मल फ़ोन यूज़ कर रहा हूँ वैसे ही अगर मैं यूट्यूब ओपन कर दूंगा तो ऑटोमेटिक मेरे फ़ोन का ब्राइटनेस जो रहेगा ना बढ़ जाता है, थोड़ा कलर वगैरह भी बढ़ जाता है। तो ये फीचर काफ़ी कमाल का है, इसको आप लोग ज़रूर से यूज़ करिए। और हमें यहाँ पे जो है वन हैंडेड मोड भी देखने को मिलता है, जो कि कॉमन सी बात है, वैसे ज़्यादा कुछ बड़ा तो नहीं बोलेंगे। और ये वन हैंडेड मोड भी हमें यहाँ पे देखने को मिलता है। तीसरा फीचर होगा ये, जो कि आप लोग यूज़ कर सकते हैं। ओके, फोल्ड में भी आप लोग इसको यूज़ कर सकते हैं। और एक फीचर मैं आप लोगों को यहाँ पे बताना चाहूँगा जो कि ईजी मोड, इस पर मैं क्लिक करूँगा और ईजी मोड भी फीचर काफ़ी कमाल का लगा मुझे। बेसिकली ये जो फीचर उन लोगों के लिए रहता है ना जो काफ़ी इजी तरीके से फ़ोन को देखते हैं, जिसमें देखिए मैं जैसे ये इजी मोड को अपने फ़ोन में इनेबल किया, उसके बाद आप लोग फ़ोन का इंटरफेस देख सकते हैं, काफ़ी सिंपलिस्टिक सा डिज़ाइन हो चुका है, एप्लीकेशन का आइकन काफ़ी बढ़ चुके हैं। और अगर मैं यहाँ पे कोई भी ऐप्स, देखिए ऐप्स तो यहाँ पे आ चुके हैं, अगर मैं सेटिंग में चले जाऊँ, आइकॉन दिख नहीं रहा है तो यहाँ पे मैं चले जाता हूँ, देख सकते हैं कि इंटरफेस जो है ना काफ़ी अलग सा हो चुका है और एकदम बड़ा बड़ा सा दिख रहा है और काफ़ी सिंपल सा दिख रहा है। मतलब अगर चाहूँ तो डिस्प्ले सेटिंग दिख रही है, वॉलपेपर सेटिंग दिख रही है, तो ईजी टाइप का सेटअप यहाँ पे देखने को मिल रहा है। तो ये ईजी मोड भी काफ़ी बेटर है। और ईजी मोड में जो है ना आप लोग को कीपैड भी चेंज हो जाता है, तो ये भी काफ़ी कमाल का है। तो ईजी मोड का ये कीपैड भी चेंज कर सकते हैं हम यहाँ पे। यहाँ से मैं इसको डिसेबल कर देता हूँ, फिर से नॉर्मल मोड में ला देता हूँ इसको। उसके बाद डिस्प्ले सेटिंग में बात करें तो हम यहाँ पे अपने फ़ोन में रेजोल्यूशन वगैरह भी एडजस्ट कर सकते हैं, स्क्रीन जूम वगैरह भी एडजस्ट कर सकते हैं। ओके, उसके बाद एक और फीचर बताऊंगा यहाँ पे जो कि है एक्सीडेंटल टच प्रोटेक्शन का। ओके, तो यहाँ पे हमें ये भी फीचर देखने को मिलता है। इसमें क्या रहता है कि देखिए काफ़ी अच्छे तरीके से इसको बताया गया है कि जैसे देखिए आप लोग के पॉकेट में रहता है फ़ोन, बैग वगैरह में रहता है और एक्सीडेंटल तरीके से टच हो जाता है तो कोई प्रॉब्लम नहीं होगा, तो आप लोग इस फीचर को ऑन कर सकते हैं। उसी के जस्ट नीचे हमें टच सेंसिटिविटी का ऑप्शन मिलता है, जिसमें क्या रहता है कि नॉर्मल देखिए वैसे ये तो फोल्ड फ़ोन है तो हो सकता है आप लोग यूज़ ना करें स्क्रीन प्रोटेक्टर, बट अगर यूज़ करें भी आ, तो मैं आप लोग को बता दूं कि ये फीचर अगर टच सेंसिटिविटी को यूज़ करते हैं आप लोग तो आ, आप लोग अपने फ़ोन की टच की सेंसिटिविटी को इंक्रीज़ कर पाएंगे ये फीचर के माध्यम से। बट जब भी यूज़ करें, जब आप लोग जो है यहाँ पे टच प्रोटेक्टर यूज़ करें। उसके बाद ऑलवेज ऑन डिस्प्ले देखने को मिलता है, जो कि सैमसंग का एक तरीके से बोल सकते हैं साइन है। एंड विजिबिलिटी इनहेंसमेंट में हम यहाँ पे क्लिक करेंगे तो हमें यहाँ पे हाई कॉन्ट्रास्ट थीम भी देखने को मिलती है। और यहाँ पे काफ़ी सारे फीचर्स ऐसे जो काफ़ी कमाल के लगे मुझे, जैसे कलर इन्वर्सन हो गया, जिसमें आप लोग जो फ़ोन का जो कलर रहता है वो पूरा का पूरा चेंज हो जाएगा। अभी स्क्रीन रिकॉर्डर में आप लोग को देखने को नहीं मिलेगा, बट काफ़ी कमाल का एकदम से अलग डिफरेंट सा कलर देखने को मिलता है। उसके बाद कलर एडजस्टमेंट में हम क्लिक करेंगे तो यहाँ से कलर वगैरह एडजस्ट कर पाएंगे फ़ोन का।
उसके बाद कलर लेंस हो गया, इसको मैं क्लिक करूँगा तो यहाँ ये तो फीचर काफ़ी अलग सा लगता है बेसिकली, एकदम कलर चेंज कर सकते हैं आप लोग डिस्प्ले का। उसके बाद एनिमेशन चाहे एनिमेशन रिमूव कर सकते हैं। एंड फ़ॉन्ट स्टाइल साइज़ हो गया, इसके ऊपर मैं आप लोग को एक पर्टिकुलर डेडिकेटेड वीडियो बनाऊंगा। काफ़ी सारी वैसे मैं डेडिकेटेड वीडियो बनाऊंगा जो जो काफ़ी अच्छे अच्छे टॉपिक्स रहते हैं उनके ऊपर। ओके, एंड यहाँ पे हमें हाई कॉन्ट्रास्ट कीबोर्ड का भी फीचर देखने को मिलता है। और कुछ इंपॉर्टेंट फीचर्स यहाँ पे बात करें, जैसे कि सो टच हो गया या फिर डीपीआई चेंज करना है फ़ोन का, तो आप लोगों को एकदम बॉटम में जाना है डेवलपर ऑप्शंस में। देखिए वैसे रिसेंट अभी फ़ोन लॉन्च किया गया है तो हो सकता है आप लोग में से काफ़ी सारे लोगों ने इसका डेवलपर ऑप्शंस भी इनेबल नहीं किया होगा। तो आप लोग अपने फ़ोन में अबाउट फ़ोन पे क्लिक करेंगे, बिल्ड नंबर पे क्लिक करेंगे आप लोग को लगभग छः से सात बार, तो आप लोग के फ़ोन में डेवलपर ऑप्शंस इनेबल हो जाएगा। उसके बाद इस पर क्लिक कर दीजिएगा आप लोग। और यहाँ पे जैसे कि सो टच को यूज़ करना है आप लोग को, तो सर्च भी कर सकते हैं। यहाँ पे देख सकते हैं इनपुट में सो टच का भी फीचर हमें देखने को मिलता है, पॉइंटर लोकेशन भी देखने को मिलता है। उसके बाद यहाँ पे अगर आप लोग को डीपीआई चेंज करना है फ़ोन का, तो डीपीआई वगैरह भी चेंज कर सकते हैं। गेमर्स लोग काफ़ी डीपीआई चेंज करते हैं, तो डीपीआई के बारे में मैंने आप लोगों को बता दिया। उसके बाद अगर गेमिंग की बात करें तो यहाँ पे हम सर्च करते हैं गेम, तो गेमिंग में भी काफ़ी बेहतरीन फीचर्स है। बेसिकली यहाँ पे हमें गेम लॉन्चर भी देखने को मिलता है, गेम बूस्टर भी देखने को मिलता है और गेम ऑप्टिमाइजिंग की सर्विस देखने को मिलती है। एक ही गेम लॉन्चर को ही आप लोग ऑन ऑफ कर सकते हैं, बाकी जो फीचर्स रहते हैं वो तो वैसे डिफ़ॉल्ट में ही काम करते हैं। ओके, और अगर आप लोग को अपने फ़ोन में जो है थीम्स वगैरह चेंज करना है या फिर वॉलपेपर्स या फिर जो भी हो आइकॉन्स वगैरह चेंज करना है, तो आप लोगों को गैलेक्सी थीम का भी फीचर यहाँ पे देखने को मिल जाता है। ओके, और अगर आप लोग को अपने फ़ोन में जो है जो होम स्क्रीन रहता है उसको कस्टमाइज़ करना है, तो सिंपली आप लोग यहाँ पे टैप करना है। यहाँ पे आप लोग को मतलब देखिए ये जो कॉर्नर पे और ये कॉर्नर पे आप लोग को फिंगर रखना है, दोनों को आपस में मिलाना है। तो यहाँ पे आप लोग डायरेक्ट वॉलपेपर्स, थीम्स हो गया, विजेट्स हो गया, विजेट्स भी काफ़ी कमाल के मिलते हैं। पर्सनली मुझे काफ़ी पसंद आते हैं विजेट्स, जो कि आप लोग अपने हिसाब से सेटअप कर सकते हो। ओके, और होम स्क्रीन सेटिंग में आप लोग डायरेक्ट भी जा सकते हैं और यहाँ से चाहे तो आप लोग काफ़ी आसान तरीके से होम स्क्रीन को कस्टमाइज़ कर सकते हैं। एक म्यूज़िक का फीचर मैं बताऊंगा आप लोग के यहाँ पे, आ, जो कि मुझे काफ़ी पसंद आया, वो रहता है मोनो ऑडियो। ये आ गया मोनो ऑडियो, इस पर मैं क्लिक करूँगा। मोनो ऑडियो भी यहाँ पे हमें देखने को मिलता है। और चाहे तो जो साउंड रहता है ना, मतलब अगर आप लोग एयरफोन लगा रहे अपने फ़ोन में, माफ़ करना एयरफोन लगा रहे, आ, तो यहाँ से आप लोग साउंड वगैरह एडजस्ट कर सकते हैं। जैसे कि देखिए लेफ्ट साइड का स्पीकर हो गया, राइट साइड का स्पीकर हो गया, तो चाहे तो लेफ्ट साइड में आप लोग ज़्यादा साउंड कर सकते हैं, फिर लेफ्ट साइड में ज़्यादा कर सकते हैं। तो ये काफ़ी अच्छा फीचर लगा मुझे। मोनो ऑडियो यूज़ करेंगे तो मोनो ऑडियो का एक अलग ही मज़ा आता है। तो ये आप लोग देख लेना है, काफ़ी ज़बरदस्त आप लोग को फीचर मिलेगा। और एम्पलीफाई साउंड का भी हमें यहाँ पे फीचर मिलता है, तो आप लोग ये भी यूज़ कर सकते हैं। स्पीकर साउंड्स की बात करें तो यार काफ़ी कमाल के फीचर है। पर्सनली बताऊँ तो मुझे काफ़ी पसंद आते हैं फीचर एक्सेसिबिलिटी सेटिंग में जो आप लोग को ये सारे फीचर्स, एडवांस सेटिंग में भी काफ़ी सारे फीचर्स जैसे कि फ्लैश नोटिफिकेशंस हो गया, डायरेक्शन लॉक हो गया, स्मार्ट लॉक हो गया, ये सब चीज़ें। और एक चीज़ मैं आप लोग बताना चाहूँगा यहाँ पे कि देखिए जैसे फॉर एग्जांपल कोई भी फीचर की बात करें, ये हो गया डिस्प्ले सेटिंग में मैं क्लिक करता हूँ और जैसे मान के चलिए एज स्क्रीन पे क्लिक करता हूँ, ओके, तो यहाँ पे अबाउट एज स्क्रीन पे क्लिक करूँगा तो यहाँ पे आप लोग देख पाएंगे कि भाई अपडेट का भी फीचर मिलता है, ओके। तो हम डिफ़ॉल्ट फीचर जैसे कि एज स्क्रीन हो गया, और भी सारे फीचर्स है जैसे ऑलवेज ऑन डिस्प्ले हो गया, या फिर डिफ़ॉल्ट ऐप्स की बात करें तो फाइल मैनेजर हो गया, कैमरा हो गया, ब्राउज़र हो गया। ब्राउज़र तो वैसे कॉमन सी बात हो गई, बट कैमरा डिफ़ॉल्ट ऐप हो गया। ये जो सारी डिफ़ॉल्ट ऐप्स रहती ना, इन सभी को भी आप लोग अपडेट कर सकते हैं, जो कि पर्सनली मुझे काफ़ी अच्छा लगा है फीचर। एंड आप लोग भी आ, मतलब आ, मतलब हमेशा फ़ोन को अपडेट अप टू डेट कर सकते हैं, ओके, क्योंकि अभी तो नया फ़ोन है, अपडेट तो मिलते रहेंगे, साथ ही साथ फीचर्स में भी आप लोग को अपडेट्स देखने को मिलेंगे। एंड चाहूँ तो मैं आप लोग काफ़ी सारे फीचर्स यहाँ पे बता दूँ, क्योंकि काफ़ी बेहतरीन बेहतरीन फीचर्स है, बट वीडियो का क्या होता है कि अगर ज़्यादा लंबी बना दो तो बोरिंग सी हो जाती है, ओके। एंड मैं आप लोगों को कुछ कुछ जो स्पेशल फीचर्स है वो बताने की कोशिश किया। एंड आप लोग को मैं अभी जो है ना पर्टिकुलर टॉपिक्स के ऊपर कुछ कुछ ऐसे फीचर्स रहते हैं जो कि काफ़ी लोग पसंद करते हैं, वो हमें कमेंट्स करके बताते रहिएगा। और मैं आप लोग को अभी डेडिकेटेड वीडियो से प्रोवाइड कर दूंगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Jai Mata Di.